नमस्ते छात्रों, आज हम इस वीडियो में आपको पाल युगीन कला एवं स्थापत्य कला के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, हमने आपको पहले वाले वीडियोस में पाल जो राजवंश था उसके बारे में संपूर्ण बातें बताई थी। भाई जो पाल राजवंश है कौन सा राजवंश था, इसका उदय कैसे हुआ, कब हुआ और ये कहाँ पर शासन करता था, इसके कौन कौन से शासक थे, शासकों का इतिहास में क्या योगदान रहा, इन सब बातों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। और जो पाल राजवंश है ये इतिहास विषय का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और जो पाल युगीन कला एवं स्थापत्य कला है ये टॉपिक भी बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप सभी को वीडियो ध्यान से देखना चाहिए, आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो जो पाल राजवंश है कौन सा राजवंश था, हमने पहले बताया था ना आपको कि भाई जो उत्तरी भारत में गुर्जर प्रतिहार और जो ये पाल राजवंश थे और आपका दक्षिण में कौन सा था उस टाइम पे राष्ट्रकूट था। तो ये तीन राजवंश ऐसे थे जो उस टाइम पे मतलब जो कन्नौज है उसके लिए युद्धरत थे और इनमें जो सबसे शक्तिशाली था वह राष्ट्रकूट राजवंश था। तो देखिएगा पाल भी, जो पाल राजवंश के शासक हैं वो भी कम शक्तिशाली नहीं थे, उन्होंने भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। बंगाल बिहार में इनका जो साम्राज्य विस्तार था वो था। तो ये जो पाल राजवंश है इसके बारे में हम पढ़ते हैं, इसके जो कला और स्थापत्य कला का इतिहास है इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं पाल युगीन कला एवं स्थापत्य कला। तो देखिएगा होता क्या है कि जो पाल वंशीय जो नरेश है वो महान निर्माता भी थे, ठीक है, वो साम्राज्यवादी भी थे, तो वो महान निर्माता भी थे। जैसे कि नालंदा, विक्रमशिला, ओदंतपुरी, सोमपुरी आदि में उन उन्होंने कई बौद्ध विहार और भवन बनवाए थे, ठीक है। तो देखिएगा पाल वंश का जो संस्थापक था गोपाल, इसने नालंदा में बौद्ध विहार बनवाया था। इसने सोमपुरी और ओदंतपुरी में भी मठों का निर्माण करवाया था, ठीक है। तो हमने आपको बताया था कि भाई पाल वंश का संस्थापक कौन था, गोपाल था, और उसने साम्राज्य विस्तार की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। वह एक सैनिक था जिसको वहाँ के जो लोग थे कन्नौज के, उन्होंने सर्वसम्मति से शासक बनाया था। तो उसके काल में शांति रहती है और निर्माण कार्य भी उसके काल में होता है। और जो पाल शासक हैं वो बौद्ध धर्मावलंबी थे, अतः उन्होंने बौद्ध जो निर्माण कला है उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी थी, ठीक है।
अब देखिएगा अगला शासक आता है धर्मपाल। तो आठवीं शताब्दी के बाद धर्मपाल ने विक्रमशिला महावि महाविहार की स्थापना करवाई थी। तो जो विक्रमशिला महाविद्यालय है, विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना किसने करवाई थी? धर्मपाल ने। और ये कहाँ पर है? बिहार में, ठीक है। और जो धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी, यहाँ पर अनेक व्याख्यान कक्ष भी बनवाए गए थे। यहाँ से एक विशाल मंदिर के अवशेष भी मिलते हैं, जो उत्तर दक्षिण में तीन सौ छप्पन फुट तथा पूर्व पश्चिम में 314 फुट लंबा है। इसी स्थान पर सोमपुर विहार भी स्थित था। इस मंदिर में कई चबूतरे हैं। भवन के चारों ओर चौड़े मुंडेरे से घिरा हुआ प्रदक्षिणा पथ है। प्रथम दो चबूतरों पर चढ़ने के लिए सीढ़ियां बनाई गई हैं। मध्य भाग में वर्गाकार मिट्टी का थूहा था जो चबूतरों से ऊपर उठा हुआ है। दीवारें सूखे सूखी ईंटों की बनाई हुई हैं। इन ईंटों को गारे से जोड़ा गया है। ईंट गारे के मंदिर आज भी भूतल से सत्तर फुट की ऊंचाई पर विद्यमान है। इस मंदिर का निर्माण धर्मपाल के शासनकाल में करवाया गया था। मार्शल के अनुसार यह गर्भ चैत्य से युक्त था, जबकि आर डी बनर्जी ने इसे खुले छत वाला प्रकोष्ठ कहा है। इस प्रकृति का दूसरा मंदिर इतिहास में कहीं भी नहीं दिखाई देता है। बी डी चट्टोपाध्याय हमारा ध्यान बृहत संहिता एवं मत्स्य पुराण में उल्लेखित सर्वतोभद्र नामक भवन की ओर आकर्षित करते हैं, जिसमें चौकोर गर्भगृह, प्रत्येक दिशा में प्रवेश द्वार तथा चारों कोनों में छोटे कक्ष बने होते थे। इसे चतुस्साला गृह कहा जाता था। ठीक है, ये देखिएगा विक्रमशिला विश्वविद्यालय। ठीक है, अब देखिएगा जो पाल शासक हैं, इन्होंने बर्दवान जिले में भी मंदिर बनवाए थे। इस जिले के बरकर नामक स्थान पर मंदिरों का समूह है, जिनका निर्माण दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी में करवाया गया था। इस समूह में सिद्धेश्वर मंदिर सबसे अलंकृत है। अब देखिएगा ये जो भी मंदिर हैं ये ईंटों से बने हैं तथा इनका समस्त बाहरी भाग भी ईंटों से ही ढका है। दीवारों की संपूर्ण सतह पर मृण मूर्तियां उत्कीर्ण हैं। प्रचुर सजा के केवल रेखाओं का लालित्य प्रकट करती है। कुछ मंदिर बंगाल की देसी शैली, जिसमें बांस की सहायता से झोंपड़ियां तैयार की जाती थी, के अनुकरण पर भी बनाए गए हैं। मंदिर के बाहरी भाग में उभरी हुई मिट्टी की मूर्तियों के चौकोर खंड लगाए गए हैं। वक्र कंगूरे तथा ओतली इनकी खास विशेषता है, जिन्हें बांस निर्मित झोपड़ियों से सिद्ध ग्रहण किया गया है। सामान्य लोग बांस के छप्पर वाली झोपड़ियों के ऊपर दोनों ओर ढालू सज्जे निकालते थे।
ताकि बार बार होने वाली वर्षा के पानी को आसानी से बहाया जा सके। यह प्रथा दक्षिणी बंगाल में अधिक प्रचलित थी। इसी का अनुकरण मंदिरों में भी किया गया। ऐसे मंदिरों का निर्माण संभवतः मल्ल राजाओं के समय में करवाया गया, जो मंदिर निर्माण के प्रेमी थे। विष्णुपुर में इस प्रकार के मंदिर समूह के ध्वंसावशेष मिलते हैं। इनके बाह्य दीवारों में खुदी हुई मृण मूर्तियां लोक जीवन एवं अभिरुचि के विविध पक्षों पर सुंदर प्रकाश डालती हैं। अब देखिएगा कि जो तिब्बती जो लेखक है तारानाथ, उसके अनुसार जो पाल युगीन भवन और जो स्मारक हैं इनके अवशेष पहाड़पुर की खुदाई में प्राप्त होते हैं। ठीक है, और जो हमने आपको पीछे जो ये विशेषताएं बताई हैं, इसी प्रकार का जो पहाड़पुर का मंदिर है वह भी लगता है। इसमें कई चबूतरे हैं, प्रत्येक एक मंजिल की ऊंचाई वाला है तथा इसके चारों ओर पूजागृह निर्मित हैं। इस मंदिर का प्रभाव दक्षिण पूर्व एशिया तथा बर्मा के मंदिरों पर भी पड़ा है। ठीक है, अब देखिएगा जो सारनाथ लेख है जो विक्रमी संवत एक हज़ार तिरासी अर्थात एक हज़ार सोलह ईस्वी, इससे पता चलता है कि महिपाल ने काशी में सैकड़ों भवन एवं मंदिर स्थापित करने के लिए अपने भाइयों स्थिरपाल और बसंतपाल को रखा था। ठीक है, किसने? महिपाल ने। रामपाल ने रामावती नामक एक नया नगर बसाकर वहां भवन तथा मंदिर बनवाए थे। किसने? रामपाल ने रामावती नामक एक नगर बसा, बसाया और वहां पर भवन और निर्माण मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। ठीक है, अब देखिएगा आती है तक्षण कला। ठीक है, तक्षण कला मतलब हाथों से जो बनाई जाती है जो मूर्तियां वगैरह, वो तक्षण कला होती है। ये भी पाल शासकों की अच्छी कला थी। तो जो तक्षण कला है इसको पालों की जो तक्षण कला है इसको कला शैली को मगध वंग शैली कहा गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मगध वंग शैली किसे कहा गया है? वह है पालों की तक्षण कला शैली। ठीक है, तारानाथ इसे पूर्वी भारतीय शैली की संज्ञा देते हैं तथा इसका प्रवर्तक धीमान और विपतपाल को मानते हैं। तक्षण कला की विशेषता यह है कि इसमें चिकने काले रंगों रंगों की कसौटी वाले पाषाण तथा धातुओं की सहायता से मूर्तियों का निर्माण किया गया है। बौद्ध, जैन तथा ब्राह्मण धर्म से संबंधित अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां बनाई गई हैं। ये बिहार एवं बंगाल के विभिन्न क्षेत्रों से मिलती हैं। नालंदा, बोधगया, पटना, लखनऊ एवं लंदन, पेरिस, बर्लिन आदि संग्रहालयों में भी अभी ये सुरक्षित रखी हुई है, इन्हें हम देख सकते हैं। पाल शैली की मूर्तियों में किरीट, मुकुट, हार, कंगन, बाजूबंद आदि दिखाई देते हैं। ठीक है, अब देखिएगा जो ये जितनी भी मूर्तियाँ मिली हैं ये हाथ से बनाई जाती थी और कलाकारों ने अपने शिल्प में अच्छी भूमिका निभाई, लेकिन जो पालकालीन मूर्तियाँ हैं इनमें सौंदर्य ज़्यादा दिखाई नहीं देता है और इनमें कृत्रिमता का आभास होता है और पाल जो कालीन मूर्तियाँ इनमें मौलिकता का भी भाव दिखाई देता है। और जो पाल कालीन जो मूर्तियाँ हैं ये आभूषणों से लदी हुई हैं, मतलब खूब आभूषणों का प्रयोग इनमें किया गया है, ठीक है। अब देखिएगा कि जो देव मूर्तियां हैं इनमें मानवीय सौंदर्य को आकर्षण ढंग से उभारने का प्रयत्न किया गया है। बोधिसत्व तथा दूसरे देवताओं की मूर्तियों में नारी सौंदर्य तथा शक्ति का समावेश दिखाई देता है। कुछ मूर्तियों को देखने से धार्मिक असहिष्णुता एवं कट्टरता का भी आभास मिलता है, ठीक है ना। जैसे कि अनेक बुद्ध मूर्तियों को हिंदी देवी देवताओं को अपमानित करते हुए दिखाया गया है, जैसे गणेश, पार्वती, भैरव जैसे देवता बौद्ध मूर्तियों द्वारा मर्दित होते हुए प्रदर्शित किए गए हैं, ठीक है ना। इससे क्या होता है कि द्वेष तथा कट्टरता की भावना उजागर होती है। इस दृष्टि से पाल कला में भारतीय संस्कृति में व्याप्त सहिष्णुता एवं समन्वयवादिता नहीं दिखाई देती, ठीक है ना। तो जो पाल कालीन जो तक्षण कला है इससे क्या है कि कोई सहिष्णुता की भावना हमें नहीं दिखती है, क्योंकि बौद्ध धर्म पर ज़्यादा इसमें ध्यान दिया गया है। और इस प्रकार हम कह भी सकते हैं कि जो जो पालकालीन जो वास्तुकला है ये इतिहास में सर्वथा नए नए प्रतिमान स्थापित करती है, ठीक है। नए नए अनुभव हमें इन चीज़ों से मिलते हैं। लेकिन एक बात यह है कि भाई जो पाल कालीन जो वास्तुकला है, जो तक्षण कला है, इस पर बौद्ध धर्म का ज़्यादा ही प्रभाव था। तो इसमें मतलब ये जो देवी देवताएं हैं इनमें ही मतलब जैसे कि गणेश जी या पार्वती है जैसे जो देवता हैं इनको बौद्ध इनको मतलब मूर्तियों में मर्दित होते हुए दिखाई दिया गया है, मतलब इनमें लड़ाई करते हुए दिखाया गया है। तो देखिएगा ये था आपका पालकालीन वास्तुकला का इतिहास। तो एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।